हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूं। आज के सेशन में अपन जानने वाले हैं class 9th की सामाजिक विज्ञान के इतिहास के पहले Chapter, जिसका नाम है फ्रांसीसी क्रांति। ये Chapter जो है अपन कई सारे पार्ट्स में पढ़ चुके हैं। इसके NCERT solution, multiple choice question, most important question, काफी सारी चीजें अपन अलग अलग सेशन में पढ़ चुके हैं। आज अपन जानने वाले हैं इस Chapter का कंप्लीट Chapter रिवीजन, वो भी वन शॉट में। जी हाँ, और जैसा कि आप सभी जानते हैं मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्लास 7 से लेके क्लास 12 तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो आइए और जुड़िए मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो आज जानेंगे फ्रांसीसी क्रांति के बारे में, कंप्लीट Chapter रिवीजन करेंगे, यानी कि वन शॉट में पूरा Chapter आपको करा दिया जाएगा। तो चलिए Chapter को शुरू करने से पहले अपन इसके बारे में जान लेते हैं, यानी कि इसके परिचय के बारे में जान लेते हैं। परिचय में वो सारी बातें आपको बताई जाएंगी जो कि इस Chapter में हम आगे पढ़ने वाले हैं। हर एक पॉइंट बताया जाएगा परिचय में, और परिचय को जानने से आपको क्या फायदा मिलेगा, आपके माइंड में एक फ्रेम बन जाएगा कि कौन-कौन सी चीजें जो है हमें इस Chapter में जानी है और कौन सी घटना किस घटना के बाद हुई, पहले क्या हुआ, उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में क्या हुआ। तो भाई है तो ये पूरी कहानी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इतिहास एक कहानी ही है और कहानी एक क्रम में ही सुनाई जाती है। तो इस परिचय के द्वारा इस Chapter के सारे टॉपिक आपको स्टेप बाय स्टेप पता चल जाएंगे कि इसके बाद ये कहानी हुई, इसके बाद ये कहानी हुई, इसके बाद ये कहानी हुई। यानी कि परिचय के माध्यम से आप जो है इस Chapter से पूरी कनेक्टिविटी अपनी बिठा पाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं और जानते हैं इस Chapter के परिचय के बारे में। तो देखें, 18वीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज, 18वीं सदी का उत्तरार्ध यानी कि जब 18वीं सदी शुरू होती है उस दौरान फ्रांस का समाज किस तरीके का रहता है उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद उसके पश्चात फ्रांसीसी क्रांति के बारे में जानेंगे और फ्रांसीसी क्रांति यानी कि French Revolution के क्या कारण थे, ऐसे वो कौन से महत्वपूर्ण कारण थे जिन, जिसकी वजह से इतनी बड़ी फ्रांसीसी क्रांति हुई। और फ्रांसीसी क्रांति ही यूरोप में राष्ट्रवाद की जनक मानी जाती है। अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि यूरोप में राष्ट्रवाद की शुरुआत कैसे हुई तो आप बताएंगे फ्रांसीसी क्रांति के द्वारा हुई। तो उसी फ्रांसीसी क्रांति के कारण क्या बनते हैं, क्या सामाजिक कारण बनते हैं, क्या राजनीतिक कारण बनते हैं और क्या आर्थिक कारण बनते हैं, ये सारी बातें अपन जानेंगे। उसके बाद इस क्रांति की शुरुआत कैसे होती है, और फ्रांस में संवैधानिक क्रांति की शुरुआत के साथ ही क्रांति में, क्रांति के द्वारा कुछ ऐसी मांगें शुरू होती हैं फ्रांस में, जिसके जरिए फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की स्थापना भी एक समय के लिए हमें देखने को मिलती है। नेशनल असेंबली की स्थापना होती है। नेशनल असेंबली के बारे में मैं बता दूं आपको तो नेशनल असेंबली क्या है? नेशनल असेंबली है फ्रांस की संसद। नेशनल असेंबली को क्या कहा जाता है भाई? फ्रांस की संसद का नाम है नेशनल असेंबली, ठीक है। तो जो नेशनल असेंबली बनाई गई थी, फ्रांस की संसद बनाई गई थी, उसका उद्देश्य क्या था इस बारे में जानेंगे। नए संविधान के अनुसार क्या-क्या प्रावधान रखे गए थे, क्या प्रोविजंस रखे गए थे, क्या निर्धारित किया गया था कि किन नियमों के आधार पर फ्रांस का शासन चलेगा। उसके बाद देखें राजनीतिक प्रतीकों के क्या मायने हमें इसमें देखने को मिलते हैं, वो सारी बातें अपन जानने वाले हैं। उसके पश्चात देखें फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन, राजतंत्र का उन्मूलन, उन्मूलन यानी कि समाप्ति, उन्मूलन का अर्थ होता है समाप्ति। तो फ्रांस में राजतंत्र की समाप्ति किस तरीके से होती है और गणतंत्र की स्थापना, फ्रांस में गणतंत्र की स्थापना किस तरीके से होती है, वो सारी बातें अपन जानेंगे। गणतंत्र यानी कि एक तरीके से कहा जाए तो जनता का शासन भी अपन इसे कह सकते हैं। राजा के शासन को खत्म करके जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि के माध्यम से शासन कैसे होता है, इस बारे में जानेंगे। उसके बाद आतंक राज के बारे में जानेंगे और डायरेक्टरी शासित फ्रांस के बारे में भी जानेंगे। अगला टॉपिक है, क्या ये क्रांति महिलाओं के लिए भी हुई थी? भाई इस क्रांति में हर व्यक्ति ने भाग लिया था, महिलाओं ने भी भाग लिया था, लेकिन क्या ये क्रांति महिला के अधिकारों के लिए भी हुई थी? तो देखें महिलाओं के जीवन में सुधार लाने के लिए इस क्रांति के द्वारा क्या कदम उठाए गए उनके बारे में जानेंगे। दास प्रथा का उन्मूलन, दास प्रथा उन्मूलन का मतलब फिर से अपन जान लेते हैं तो समाप्ति होता है, तो दास प्रथा की समाप्ति किस तरीके से होती है और क्रांति और रोजाना की जिंदगी का दृश्य हमें वहां पर किस तरीके से देखने को मिलता है, इस बारे में अपन जानने वाले हैं। तो ये बात हो गई इस चैप्टर के परिचय की। फ्रांसीसी क्रांति में कौन-कौन सी घटनाएं घटती हैं, किस वजह से ये क्रांति हुई, अंत में हमें क्या देखने को मिलता है और किस तरीके से फ्रांस में राजतंत्र के स्थान पर गणतंत्र की स्थापना होती है, एक नेशनल असेंबली की स्थापना होती है, ये सारी बातें जो हैं इस चैप्टर में अब हम डिटेल में जानेंगे। चलिए, तो जितने भी टॉपिक्स अपन ने इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में यानी कि परिचय में देखे थे, अब इन सारे चैप्टर को अपन डिटेल में जान लेते हैं। तो आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है तो फटाफट से आप सभी जो है लाइक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। चलिए तो अब शुरू करते हैं। देखें 18वीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज की बात करते हैं तो 18वीं सदी के प्रारंभ में फ्रांसीसी समाज हमें किस तरीके से दिखाई देता है उसके बारे में जानते हैं।
तो देखें, फ्रांसीसी क्रांति के बारे में <coughs> सबसे पहले अपन जान लेते हैं। तो फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी भाई? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी की सुबह जो है फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत होती है। तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत हुई और वो तारीख हुआ करती थी 14 जुलाई की। 14 जुलाई को French Revolution हुई थी और मध्यम वर्ग द्वारा शुरू की गई घटनाओं की श्रृंखला ने उच्च वर्गों को झकझोर दिया था। जैसा कि अपन जानते हैं, अभी परिचय में पढ़ा था कि फ्रांसीसी क्रांति का जो सामाजिक स्वरूप है वो कैसा होता था। तो फ्रांसीसी क्रांति का जो समाज था वो तीन वर्गों में बटा हुआ करता था, पादरी वर्ग, कुलीन वर्ग और एक तरीके से तीसरा हुआ करता था तृतीय स्टेट, जिसमें आम जनता या जनसाधारण शामिल हुआ करते थे। और ये क्रांति किसके द्वारा शुरू की गई थी? ये क्रांति करी गई थी भाई फ्रांस के मध्यम वर्ग के द्वारा करी गई थी। और किनके खिलाफ करी गई थी? वहां के राजतंत्र के खिलाफ करी गई थी। और वहां के दो जो सामाजिक वर्ग थे, जो प्रथम स्टेट और द्वितीय स्टेट में आते थे, यानी कि पादरी वर्ग और कुलीन वर्ग, उनको जो विशेषाधिकार प्राप्त थे उनको कर नहीं देना पड़ता था। लेकिन जो आम जनता थी, मध्यम वर्ग था, जनसाधारण था, जिसमें भूमिहीन किसान से बड़े व्यापारी तक शामिल हुआ करते थे, ठीक है, अनेक पेशेवर व्यक्ति शामिल हुआ करते थे, उनको किसी भी तरीके के विशेषाधिकार नहीं थे और उन्हें ही राज्य को कर चुकाना पड़ता था। तो इस विरोध में जो है फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत हुई। तो मध्यम वर्ग द्वारा यह क्रांति शुरू हुई थी। तो जैसे ही ये क्रांति शुरू हुई और जो जो घटनाएं इस क्रांति के दौरान हमें देखने को मिलती हैं, उस घटना ने, उन घटनाओं ने उच्च वर्गों को जो है झकझोर करके रख दिया था। आगे देखें तो लोगों ने राजशाही के क्रूर शासन के खिलाफ विद्रोह किया, क्योंकि राजतंत्र नहीं चाहते थे। वहां का शासक कौन हुआ करता था उस दौरान? उस दौरान हुआ करता था लुई सोलहवां, जो कि एक निरंकुश शासक हुआ करता था, तानाशाही शासक हुआ करता था, जिसमें कहीं भी कोई नियम कायदे कानून के अनुसार शासन का संचालन नहीं था। ठीक है, तो लोगों ने उस राजशाही के राजतंत्र के क्रूर शासन के खिलाफ विद्रोह किया और इस क्रांति ने, इस क्रांति ने स्वतंत्रता, बंधुत्व और समानता के विचारों को सबके सामने रखा। उसके बाद देखें क्रांति की शुरुआत कब होती है? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को बास्तील के किले से हुई थी। जी हाँ, कहाँ से शुरू होती है ये क्रांति? बास्तील के किले से इस क्रांति की शुरुआत होती है। जनता ने क्या किया? बास्तील के किले को घेर लिया, क्योंकि जनता को क्या अंदाजा था, क्या अंदेशा था या क्या शक था कि बास्तील के किले में जो है भारी मात्रा में गोली बा-, गोला बारूद रखा हुआ है। यानी कि उस समय जनता क्या कर रही थी, जितने भी सरकारी कार्यालय हुआ करते थे, सरकारी भवन हुआ करते थे, उन सब पर हमला बोल रही थी और सरकारी हथियारों को अपने कब्जे में लेने की कोशिश कर रही थी।
अब देखें बास्तील के किले से, भाई बास्तील के किले पर ही क्यों अटैक किया फ्रांस की जनता ने? तो बास्तील के किले से सभी नफरत करते थे। क्यों करते थे? क्योंकि बास्तील का किला सम्राट की निरंकुश शक्तियों का प्रतीक हुआ करता था। तो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्रुद्ध भीड़ यानी कि क्रोधित भीड़ ने क्या किया, उस क्रोधित भीड़ ने बास्तील के किले को तोड़ दिया और उस बास्तील के किले में जो राजनैतिक कैदी कैद करके रखे गए थे वहां के निरंकुश शासक के द्वारा उनको, उनको जो है रिहा करवा लिया। तो यहां से जो है इस घटना की शुरुआत मानी जाती है। अब देखें फ्रांसीसी क्रांति के कारणों के बारे में अब अपन जानते हैं। तो देखें कुछ सामाजिक कारण हुआ करते थे भाई फ्रांसीसी क्रांति के, जैसे कि समाज का वर्गों में बटा होना। कितने वर्गों में बटा हुआ था भाई? तीन वर्गों में जो है फ्रांस का शासन जो है बटा हुआ था। कौन कौन से वो तीन वर्ग हुआ करते थे? प्रथम, द्वितीय और तृतीय वर्ग हुआ करते थे, जिसमें पादरी और कुलीन वर्ग और अन्य मध्यम वर्ग या जनसाधारण वर्ग हुआ करता था। सामाजिक विभेद थे। इन दो वर्गों को क्या प्राप्त थे भाई? इन दो वर्गों को विशेषाधिकार प्राप्त थे। सामाजिक विभेद की बात हो रही है भाई। सामाजिक विभेद, विभेद का मतलब क्या होता है? भेदभाव। विभेद का मतलब क्या होता है भाई? भेदभाव होता है। बात आ रही है समझ में? यानी कि जो फ्रांस का समाज इन तीन वर्गों में बटा हुआ करता था, उन्हीं वर्गों के बीच भेदभाव हुआ करता था। प्रथम जो दो वर्ग थे उनको जन्म से ही जन्म से ही विशेषाधिकार प्राप्त थे और इनको कर भी नहीं देना पड़ता था, कर नहीं देना पड़ता था। क्लियर हो रही है सारी बात? कर नहीं देना पड़ता था। और ये जो तृतीय वर्ग हुआ करता था ये अन्य मध्यम वर्ग में आया करता था और इसको कोई विशेषाधिकार नहीं, ठीक है, कोई विशेषाधिकार नहीं और साथ ही साथ कर भी देना पड़ता था। क्लियर हो गई यहां तक की बात? अब देखें मध्यम वर्ग का उदय होता है। जी हाँ, जो मध्यम वर्ग है जिसने इस क्रांति को शुरू किया था उसका उदय भी होता है, जो कि एक फ्रांसीसी क्रांति का सामाजिक कारण बनता है। उसके बाद राजनीतिक कारणों के बारे में जानते हैं। तो राजनीतिक कारण क्या हो सकते हैं? तो देखें अयोग्य शासन, क्योंकि निरंकुश शासक हुआ करता था। उसके बाद विशेषाधिकार, यानी कि कुछ वर्गों को विशेषाधिकार दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ एक तात्कालिक कारण भी था फ्रांसीसी क्रांति का। वो क्या कारण था? ये जो लुई सोलहवां था, लुई सोलहवा इसने इसने जो है नया कर लगाने का भी प्रस्ताव दिया था। तो जनता और भड़क गई कि पहले से ही हमारे पास इतने कर लगाए गए हैं और सिर्फ हम पर लगाए गए हैं, जिनको विशेषाधिकार प्राप्त है उनको कोई कर नहीं देना पड़ता, उनके पास बहुत पैसा है, अमीर वर्ग है, तब भी कर नहीं देना पड़ता। और लुई सोलहवां और नया कर लगाने पर उतारू है। उसके बाद आर्थिक कारण भी थे फ्रांसीसी क्रांति के। तो देखें लगभग 12 अरब लिब्रे का कर्ज हो गया था। लिब्रे क्या होती थी भैया? लिब्रे उस समय फ्रांस की मुद्रा का नाम है। लिब्रे क्या है भाई? लिब्रे क्या है भाई? फ्रांस की मुद्रा का भाई रट लो, ये रट लो और लिख भी लो साथ में। लिब्रे क्या थी? यहां से आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो लिब्रे क्या थी भाई? फ्रांस की मुद्रा हुआ करती थी प्राचीन समय। और जल्दी से फटाफट, जल्दी से फटाफट मुझे कमेंट करके बताइए कि फ्रांस की वर्तमान मुद्रा का नाम क्या है, वर्तमान करेंसी जल्दी बताएं। ये तो क्या है? प्राचीन मुद्रा है, प्राचीन मुद्रा है लिब्रे, ठीक है। अब आपको बताना है कमेंट करके कि वर्तमान में, वर्तमान में फ्रांस की मुद्रा, वर्तमान में फ्रांस की मुद्रा या करेंसी क्या है, जल्दी से कमेंट करके बताइए फटाफट। आपको ये बात कमेंट करके बतानी है। और खाली राजकोष, राजकोष खाली हो गया था, इसलिए तो भाई साहब नया कर लगा रहे थे लुई सोलहवा, ठीक है। उसके बाद जीविका का संकट आ गया, यानी कि लगभग फ्रांस पर 12 अरब लिब्रे का कर्ज हो गया था, ठीक है। राजकोष खाली हो चुका है और जीने मरने की नौबत आ गई है कि अब लोग जिएंगे कैसे, जीविका का संकट है और कर व्यवस्था जो कि इसकी महत्वपूर्ण आर्थिक कारण के रूप में जाना जाता है। तो ये सारी बातें हो गई फ्रांसीसी क्रांति के कारणों के बारे में। उसके बाद एक और कारण आता है सुधारकों एवं विचारकों का प्रभाव। जी हाँ, फ्रांसीसी क्रांति को शुरू करने का श्रेय जो है, लोगों के मन में राष्ट्रीयता की भावना भरने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? उस समय यूरोप के सुधारक और विचारकों के द्वारा किया गया था, जैसे कि रूसो, मिराबियो और ओबेशिया। ये सब क्या थे? ये सब समाज सुधारक और विचारक हुआ करते थे। चलिए अब देखें आगे। तो देखें अब इन सारे कारणों को अपन एक एक करके डिटेल में जान लेते हैं। तो फ्रांसीसी क्रांति के सामाजिक कारण क्या बनते हैं? तो देखें 18वीं शताब्दी के दौरान फ्रांसीसी समाज कितने वर्गों में विभाजित था? 18वीं शताब्दी के दौरान फ्रांसीसी समाज तीन वर्गों में विभाजित था। कितने वर्गों में? तीन वर्गों में विभाजित था। वो कौन कौन से तीन वर्ग थे? प्रथम स्टेट जिसमें चर्च के पादरी आते थे, रट लो यही, प्रथम स्टेट में कौन आता था? चर्च के पादरी आते थे। द्वितीय स्टेट की बात करते हैं, द्वितीय स्टेट में कौन आता था? फ्रांसीसी समाज का कुलीन वर्ग आया करता था। द्वितीय स्टेट में कौन आता था? फ्रांसीसी समाज का कुलीन वर्ग आया करता था। और तृतीय स्टेट में, तीसरे स्तर पर कौन आया करता था? बड़े व्यवसायी, व्यापारी, अदालती कर्मचारी, वकील, किसान, कारीगर, भूमिहीन मजदूर आया करते थे। यानी कि यहाँ पर अपन बात करें तो भूमिहीन मजदूर से लेकर बड़े व्यवसायी भी जो है तृतीय स्टेट में आया करते थे। क्लियर हो गई बात? ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधा सवाल यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है कि फ्रांसीसी समाज जो है वो कितने वर्गों में बटा हुआ था, तो आप बता देंगे कि तीन वर्गों में जो है बटा हुआ था। प्रथम स्टेट में कौन आते थे? प्रथम स्टेट में आते थे पादरी वर्ग आता था। द्वितीय स्टेट में कौन आता था? कुलीन वर्ग आता था। और तृतीय स्टेट में कौन आता था? भूमिहीन मजदूर से लेकर बड़े व्यवसायी तक सभी इसमें शामिल हुआ करते थे। चलिए अब देखें, <coughs> लगभग 60% जमीन पर कुलीन वर्गों का, कुलीनों, चर्च और तीसरे स्टेट के अमीरों का अधिकार था। यानी कि 60% जमीन पर किसका अधिकार था? अमीर वर्ग का अधिकार हुआ करता था। किसका अधिकार हुआ करता था? अमीर वर्ग का अधिकार हुआ करता था 60% जमीन पर। अब देखें भाई, यहाँ के जो दो मुख्य कर थे उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखें, इन दो करों के बारे में भी आपसे पूछा जाता है कि टाइद और टाइल क्या है। शब्द को रट लो, दो शब्द हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, टाइद और टाइल। क्या दो शब्द हैं? टाइद है और टाइल है। तो तृतीय स्टेट से चर्च द्वारा वसूला जाने वाला कर क्या कहलाता था? टाइद कहलाता था। और टाइल क्या कहलाता? तृतीय स्टेट से सरकार द्वारा वसूला जाने वाला टैक्स था। टाइद क्या था? तृतीय स्टेट से चर्च द्वारा वसूला जाने वाला कर टाइद कहलाता था। और टाइल क्या था? तृतीय स्टेट से सरकार द्वारा वसूला जाने वाला कर हुआ करता था। यानी कि ये दोनों कर किसको देने पड़ रहे हैं? तृतीय स्टेट को ही देने पड़ रहे हैं। किस किस को देने पड़ रहे हैं? एक तो चर्च को देते थे उसको टाइद कहते थे, और सरकार को जो देते थे उसको टाइल कहते थे। ठीक है, क्लियर हो गई बात? एक बार आप फिर से समझ लें, चर्च को जो कर दिया जाता था उसका नाम था भाई टाइद, और सरकार को जो कर दिया जाता था या सरकार जो कर तृतीय स्टेट से वसूलती थी उसको क्या कहा जाता था? उसको टाइल कहा जाता था। अब देखें, प्रथम दो स्टेट जो हुआ करते थे, पहला स्टेट पादरी वर्ग और दूसरा कुलीन वर्ग, इनके लोगों को जन्म से कुछ विशेषाधिकार प्राप्त थे। इस वर्ग के लोगों को जन्म से ही विशेषाधिकार दिए गए थे, जैसे राज्य को दिए जाने वाले कर से छूट थी इनको, ठीक है, कि इनको किसी भी तरीके का कर नहीं देना पड़ता था। कर कौन दे रहा है? तृतीय स्टेट, ठीक है, किस रूप में? चर्च को टाइद के रूप में और सरकार को टाइल के रूप में दे रहा है।
उसके बाद एक है, राज्य के सभी टैक्स केवल तृतीय स्टेट द्वारा ही वहन किए जाते थे। राज्य के सभी टैक्स किसके द्वारा वहन किए जाते थे? केवल तृतीय स्टेट के द्वारा, क्योंकि ये ये सारे ये दो दो कर हैं जो चर्च को दे रह, दे रहे हैं तृतीय स्टेट के लोग और सरकार को दे रहे हैं। कौन दे रहा है भाई? तृतीय स्टेट ही तो दे रहा है। क्लियर हो गई बात? कर का पूरा कंसेप्ट क्लियर? अगर क्लियर हो गया हो तो फटाफट से जो है, फटाफट से आप मुझे कमेंट में बता दें कि यस और नो, और अगर नहीं हुआ है तो कहाँ डाउट है वो बात भी जल्दी से बताएं। फटाफट से ये काम कर देना है आपको। चलिए अब देखें, फ्रांसीसी क्रांति के आर्थिक कारणों के बारे में जान लेते हैं कि फ्रांसीसी क्रांति के आर्थिक कारण कौन-कौन से थे। तो पहला पहला भाई यहाँ पर दिखाई देता है निर्वाह संकट, यानी कि लोगों के पास पैसा नहीं बचा था, इन कर को चुकाते चुकाते जो है लोग गरीब होते जा रहे थे और उनके पास उनकी आजीविका का संकट सामने आ गया था कि अब भाई उनका रोज का जीवन कैसे चलेगा, ठीक है, कैसे वो अपना जीवन जिएंगे। तो फ्रांस की जनसंख्या 1715 में लगभग 2.3 करोड़ से बढ़कर सत्रह सौ नवासी में 2.8 करोड़ हो गई, यानी कि जनसंख्या में वृद्धि हो गई। पहली बात, पहली बात यहां पर क्या देखने को मिलती है अपन को? जनसंख्या में वृद्धि, जनसंख्या में वृद्धि देखने को मिलती है। उसके बाद देखें, अनाज उत्पादन की तुलना में उसकी मांग काफी तेजी से बढ़ी। ठीक है, अनाज उत्पादन तेजी से नहीं बढ़ रहा था लेकिन मांग बढ़ रही थी। तो दूसरा कारण क्या है? अनाज की मांग में वृद्धि, अनाज की मांग में वृद्धि। चलिए, तो अधिकांश लोगों के मुख्य खाद्य पाव रोटी की कीमत में भी तेजी से वृद्धि हुई। जो फ्रांस के लोगों का मुख्य खाद्य पदार्थ हुआ करता था पाव रोटी, क्या हुआ करता था? पाव रोटी, उसमें भी तेजी से वृद्धि हो रही है। फिर देखें, अधिकतर कामगार कारखानों में मजदूरी करते थे और उनकी मजदूरी मालिक तय करते थे, लेकिन मजदूरी महंगाई की दर से नहीं बढ़ रही थी। अब आप किसी के यहाँ भी काम करेंगे तो आपको कितना पैसा मिलना चाहिए वो जो जिस व्यक्ति ने काम दिया है वो ही तय करेगा, मालिक ही तय करेगा। क्लियर हो रही है बात? तो लेकिन मजदूरी महंगाई की दर से नहीं बढ़ रही थी, यानी कि यहां पर अपन क्या देख रहे हैं, अपन क्या देख रहे हैं कि महंगाई में भी वृद्धि यहाँ पे हमें नजर आ रही है। महंगाई में वृद्धि, तो जिस तेजी से, जिस तेजी से महंगाई बढ़ रही थी उस तेजी से, उस तेजी से जो है क्या नहीं बढ़ रहा था, मजदूरों का वेतन नहीं बढ़ रहा था। तो अपन यहां पर क्या लिख सकते हैं, मजदूरों का कम वेतन, मजदूरों का कम वेतन। क्लियर हो गई बात। आर्थिक कारण की बात कर रहे हैं अपन, तो निर्वाह संकट कैसे पैदा हो रहा है? तो जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, अनाज की मांग में वृद्धि हो रही है, जनसंख्या में वृद्धि के फलस्वरूप ही अनाज की मांग में वृद्धि हो रही है और महंगाई में वृद्धि हो रही है। भाई अनाज की मांग में वृद्धि है, जनसंख्या में वृद्धि है, सप्लाई हो नहीं पा रही, ठीक है, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो मांग में वृद्धि होगी ही, ये बात हो गई। और मजदूरों का कम हो, मजदूरों का कम वेतन, यानी कि जिस दर से महंगाई बढ़ रही थी उस दर से मजदूरों का वेतन नहीं बढ़ रहा था। ये सारी बातें हो गई। तो इसके फलस्वरूप क्या देखने को मिलता है कि अमीर और गरीब की जो खाई है दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। क्योंकि क्योंकि कर कौन दे रहा था, कर कौन दे रहा था भाई? सबसे निचला वर्ग जो तृतीय स्टेट में आया करता था वो दे रहा था। अमीरों को कोई कर नहीं देना, उनकी पूंजी बढ़ती ही जा रही है और गरीब व्यक्ति गरीब व्यक्ति महंगाई की चपेट में आ गया, उसको वेतन नहीं मिलना, उसको कर भी देना, तो भाई क्या होगा, वो गरीब ही होता जाएगा। ऑलराइट, अब देखें स्थितियां तब और बदतर हो जाती थी जब सूखे या ओले के प्रकोप से पैदावार वहां की गिर जाती थी। यानी कि पहले तो भाई इतने सारे कर लगा दिए हैं, जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, ठीक है, अनाज उत्पादन जनसंख्या के कंपैरिजन में नहीं हो पा रहा, ऊपर से ऊपर से सूखा हो गया भैया और ओला भी गिर गए, तो इनके प्रकोप से फसल की फसल पूरी चौपट हो गई, पूरी पैदावार खराब हो गई और इससे रोजी रोटी का संकट जो है वहां पर पैदा हो जाता था। और ऐसे जीविका संकट प्राचीन राजतंत्र के दौरान फ्रांस में काफी आम थे, कि यानी कि ऐसे संकट, जीविका के संकट, लोगों के जीने के संकट फ्रांस में आए दिन आते ही रहते थे और इससे खाद्यान्नों की कमी या जीवन निर्वाह संकट पैदा हो गया जो पुराने शासन के दौरान बार बार होने लगा। तो ये हो गई बात निर्वाह संकट की। अब देखें फ्रांसीसी क्रांति के राजनीतिक कारणों के बारे में जानते हैं। तो देखें मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग में कौन कौन आया करता था? वकील, शिक्षक, लेखक, विचारक आदि मध्यम वर्ग में आया करते थे। इन्होंने जन्म आधारित विशेषाधिकार पर प्रश्न उठाने शुरू कर दिए। इन्होंने क्या किया, जन्म आधारित विशेषाधिकार जो कि किसको प्राप्त थे, जो कि आपके प्रथम स्टेट और द्वितीय स्टेट को प्राप्त थे। क्या प्राप्त थे? जन्म आधारित विशेषाधिकार। जन्म से ही, यानी कि इनके कुल में जो पैदा हो गया उसको जन्म से ही विशेषाधिकार जो है प्राप्त हो गए। क्लियर हो गई ये बात? तो इसका विरोध कौन कर रहा था? मध्यम वर्ग कर रहा था, जिसमें वकील, शिक्षक, लेखक, विचारक आदि आया करते थे। चलिए अब देखें, अब ये मध्य वर्ग क्या था भाई, कहां से शुरुआत होती है मध्यम वर्ग की? तो देखें 18वीं सदी में एक नए सामाजिक समूह का उदय हुआ, जिसे क्या कहा गया? जिसे मध्य वर्ग कहा गया। और उभरते मध्य वर्ग ने विशेषाधिकारों के अंत की कल्पना की। उभरते मध्य वर्ग ने क्या किया? विशेषाधिकारों के अंत की कल्पना की कि ये जो विशेषाधिकार दो विशेष वर्गों को, प्रथम और द्वितीय स्टेट के लोगों को दिए गए हैं, उनका अंत किया जाए, जिससे ऊनी तथा रेशमी वस्त्रों के उत्पादन के बल पर संपत्ति अर्जित अर्जित करी थी। क्या बात हो रही है कि उभरते मध्यम वर्ग ने विशेषाधिकारों के अंत की कल्पना की, जिसने ऊनी तथा रेशमी वस्त्रों के उत्पादन के बल पर अपनी संपत्ति अर्जित करी थी। और ये सभी वर्ग पढ़े लिखे हुआ करते थे। मध्यम वर्ग जो हुआ करता था, आप देखें भाई कौन कौन व्यक्ति पढ़े थे अपन ने मध्यम वर्ग में? वकील पढ़े थे, शिक्षक पढ़े थे, लेखक पढ़े थे, डॉक्टर पढ़े थे, विचारक पढ़े थे। तो ये सभी भाई क्या है, ये सभी पढ़ा लिखा वर्ग हुआ करता था। और इनका क्या मानना था कि किसी भी समूह के पास जन्मना विशेष अधिकार नहीं होने चाहिए, जन्म आधारित विशेषाधिकार किसी भी वर्ग के पास नहीं होने चाहिए, जो कि फ्रांस में प्रथम और द्वितीय स्टेट के पास हुआ करते थे। तो ये सारी बातें भाई मध्य वर्ग के विचारों की होती हैं। फिर देखें, अब जान लेते हैं भाई, काफी देर से सुन रहे हैं लुई सोलहवां के बारे में, जो कि निरंकुश शासक था, उसी के विरोध में फ्रांसीसी क्रांति हुई थी। तो क्या था, कौन था ये लुई सोलहवां? तो देखिए 1774 में, कब? 1774 में लुई सोलहवां जो है फ्रांस की राजगद्दी पर बैठा। लुई सोलहवां फ्रांस की गद्दी पर कब बैठा? 1774 में बैठा। और वह फ्रांस के बूर्बों राजवंश का राजा था। किस राजवंश का राजा था? यहां से सीधा सवाल पूछा जा सकता है। तो लुई सोलहवां बूर्बों राजवंश, किसका? बूर्बों राजवंश का राजा हुआ करता था और उसका विवाह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मेरी एंटोनेट से हुआ था। ठीक है, और राज्यारोहण के समय उसका राजकोष खाली था, यानी कि जब भाई साहब ये 1774 में राजगद्दी पर बैठे थे लुई सोलहवां, उस समय इनका राजकोष खाली था। अब भाई क्या कारण थे कि जब ये गद्दी पर बैठे उस समय फ्रांस का राजकोष खाली था? ठीक है, तो देखें लंबे युद्धों के कारण वित्तीय संसाधनों का नष्ट होना। ठीक है, फ्रांस में उस समय जो है क्या चल रहे थे भाई, काफी लंबे लंबे यानी कि बहुत ज्यादा अवधि के युद्ध चल रहे थे, जिससे वहां के वित्तीय संसाधन नष्ट हो चुके थे। ठीक है, जहां से उनकी फाइनेंशियल इनकम हुआ करती थी वो सारी चीजें जो है नष्ट हो चुकी थी और पूर्ववर्ती राजाओं की शान शौकत पर फिजूल खर्च हुआ करता था, जिसकी वजह से जिसकी वजह से राजकोष खाली हो चुका था जब लुई सोलहवां सत्रह सौ चौहत्तर में राजगद्दी पर बैठा था। चलिए, अमेरिकी स्वतंत्रता संघर्ष में ब्रिटेन के खिलाफ अमेरिका की सहायता जो है फ्रांस ने करी थी, जिस वजह से भी इनका राजकोष खाली हुआ था। जनसंख्या दिन ब दिन फ्रांस की बढ़ती जा रही थी और बढ़ती जनसंख्या के सामने जीविका का संकट पैदा हो रहा था। उसके बाद देखें क्रांति की शुरुआत कैसे होती है, तो भाई जो लुई सोलहवां फ्रांस का उस समय शासक हुआ करता था, उसने पांच मई पांच मई सत्रह सौ नवासी को अपना राजकोष भरना था भाई, तो उसने क्या किया, पांच मई सत्रह सौ नवासी को स्टेट जनरल की एक बैठक बुलाई जिसमें नए करों का प्रस्ताव रखा जाना था। लेकिन लेकिन उस बैठक में जो है सिर्फ स्टेट जनरल के प्रतिनिधि ही आ सकते थे, उसमें ना तो किसानों को एंट्री थी, ना औरतों को, ना कारीगरों को, किसी को एंट्री नहीं थी। लेकिन जो प्रतिनिधि आए थे स्टेट जनरल की बैठक में, वो आम जनता की तरफ से, आम जनता के प्रतिनिधि बनकर उनकी तरफ से लगभग चालीस हजार पत्र अपने साथ लेके आए थे। उन चालीस हजार पत्रों में क्या था, उन चालीस हजार पत्रों में जनता की शिकायतें एवं जनता की मांगे थी। और स्टेट जनरल के नियमों के अनुसार यह तय था कि हर एक वर्ग को अपना एक मत देने का अधिकार है। तो जनता ने अपने अपने मत जो है शिकायतों के माध्यम से, मांगों के माध्यम से जो है पत्र में लिखकर वो सारी बातें स्टेट जनरल तक अपने प्रतिनिधि के माध्यम से पहुंचाई थी। इसके बाद आगे देखें तो जिस वक्त नेशनल असेंबली संविधान का प्रारूप तैयार करने में व्यस्त थी, नेशनल असेंबली, नेशनल असेंबली क्या है भाई, फ्रांस की संसद का नाम है, है कि नहीं भाई? कई बार आपको बताया है नेशनल असेंबली किसका नाम है, फ्रांस की संसद का। फ्रांस की संसद को ही नेशनल असेंबली कहा जाता है। तो जिस समय नेशनल असेंबली यानी कि फ्रांस की संसद संविधान का प्रारूप तैयार करने में, प्रारूप का मतलब होता है ड्राफ्ट, प्रारूप तैयार करने में व्यस्त थी, पूरा फ्रांस आंदोलित हो रहा था क्योंकि जनता एक तो लुई सोलहवें के निरंकुश शासन से परेशान थी, दूसरी तरफ जो नए नए कर लगाए जाने थे उनसे भी परेशान थी। कड़ाके की ठंड के कारण फसल भी वहां की खराब हो चुकी थी और पाव रोटी की कीमतें यानी कि जनता का जो मुख्य भोज्य पदार्थ होता था पाव रोटी, उसकी कीमतें भी उस समय महंगाई के कारण आसमान को छू रही थी। बेकरी मालिक जो है, जो पाव रोटी को बनाया करते थे, वो बेकरी मालिक स्थिति का फायदा उठाते जमाखोरी में लगे हुए थे। अब आप बोलेंगे कि जमाखोरी क्या होती है, तो जमाखोरी उस स्थिति को कहा जाता है कि जब कोई भी व्यापारी जिस भी माल का व्यापार करता है उसको अपने पास कई सारी क्वांटिटी में, बहुत सारी क्वांटिटी में जमा करके रख लेता है। क्यों रख लेता है? क्योंकि जब उसके पास बहुत ज्यादा माल जमा हो जाएगा तो मार्केट में उस चीज की कमी हो जाएगी और जिस चीज की कमी होती है उसकी महंगाई जो है तेजी से बढ़ती जाती है। ठीक है, क्योंकि चीज की चीज कम है लेकिन उस वस्तु की, उस चीज की डिमांड ज्यादा है। तो जब सप्लाई कम होती है और डिमांड ज्यादा होती है तो महंगाई तो बढ़ ही जाती है। तो इसीलिए व्यापारी वर्ग क्या कर रहा था, व्यापारी वर्ग जो है या बेकरी मालिक की बात करें जो पाव रोटी को बनाया करते थे और बेचा करते थे, तो वो बेकरी मालिक स्थिति का फायदा उठाते हुए जमाखोरी में लगे हुए थे। बेकरी की दुकानों पर घंटों के इंतजार के बाद गुस्साई औरतों की भीड़ ने दुकान पर धावा बोल दिया। बात आ रही समझ में? बेकरी की दुकानों पर घंटों औरतों को जो है पाव रोटी के लिए, पाव रोटी खरीदने के लिए इंतजार करना पड़ता था। तो उन महिलाओं ने क्या किया, महिलाओं की भीड़ ने गुस्से में उस दुकान पर धावा बोल दिया। तो इस तरीके की कुछ घटनाएं हमें वहां पर दिखाई देती हैं। दूसरी तरफ सम्राट ने सेना को पेरिस में प्रवेश करने का आदेश दे दिया और भीड़ ने 14 जुलाई को बास्तील पर धावा करके उसको चारों तरफ से घेर लिया। देहाती इलाकों में गांव-गांव में यह अफवाह फैल गई कि जागीरों के मालिक ने भाड़े पर लुटेरों को बुलाया है जो पक्की फसलों को तबाह करने के लिए निकल पड़े हैं और कई जिलों में डर से आक्रांत होकर किसानों ने कुदालों से ग्रामीण किलों पर आक्रमण कर दिया। तो यानी कि जनता, हर वर्ग की जनता, चाहे वो किसान वर्ग हो, चाहे वो शिल्पकार हो, दस्तकार हो, कोई भी हो, छोटा व्यापारी हो, भूमिहीन किसान हो, कोई भी हो, हर वर्ग जो है गुस्साया हुआ था। क्यों गुस्साया हुआ था? क्योंकि एक तो जनता को बड़ी कीमतों की वजह से पाव रोटी नहीं मिल रही थी, यानी कि उनका मुख्य भोज्य पदार्थ नहीं मिल रहा था, ऊपर से उनको कर भी देना पड़ रहा था। उसके ऊपर बाकी के जो दो वर्ग हुआ करते थे, पादरी वर्ग और कुलीन वर्ग, उनको ही जन्म आधारित विशेषाधिकार हुआ करते थे। सिर्फ तीसरे वर्ग को ही, आम जनता को ही, जनसाधारण को ही कर चुकाना पड़ता था। तो इस सब से जनता बहुत परेशान थी। तो जनता ने क्या किया, जनता ने क्या किया कि 14 जुलाई को बास्तील के किले को घेर कर गोलबंदी कर दी, घेराबंदी कर दी और देहाती इलाकों में, गांव-गांव में यह खबर फैल गई, यह अफवाह फैल गई कि जागीरों के मालिकों ने भाड़े पर लुटेरों को बुलाया है जो पक्की फसलों को तबाह करने के लिए निकल पड़े हैं। और कई जिलों में, कई जिलों में डर से आक्रांत होकर किसानों ने क्या किया, कुदालों से, कुदाल यानी कि कुल्हाड़ी से ग्रामीण किलों पर भी आक्रमण कर दिया। उन्होंने अन्न भंडार को लूट लिया और लगान संबंधी दस्तावेज यानी कि वो कागज जिनके जरिए लगान देना पड़ता था, लगान यानी कि कर देना पड़ता था, उनको भी जलाकर राख कर दिया और कुलीन बड़ी संख्या में अपनी जागीरें छोड़कर भाग गए और बहुतों ने तो पड़ोसी देशों में जाकर शरण ले ली। तो इस तरीके का स्वरूप हमें दिखाई देता है वहां की आम जनता की तरफ से, आम जनता ने जो विद्रोह उत्पन्न किया था। ऑलराइट, यहां तक की बातें क्लियर? अगर नहीं हुई हो क्लियर तो फटाफट से मुझे आप सभी कमेंट में करके बता दें, तुरंत आपका जवाब दिया जाएगा। चलिए अब देखें, फ्रांस का संवैधानिक राजतंत्र की बात करते हैं। तो 20 जून सत्रह सौ नवासी को वे लोग वर्साय के एक टेनिस कोर्ट में एकत्रित हुए और अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया। फ्रांस के संवैधानिक राजतंत्र की बात कर रहे हैं तो 20 जून सत्रह सौ नवासी को वर्साय के एक टेनिस कोर्ट में एकत्रित हुए और अपने आप को क्या घोषित कर दिया, नेशनल असेंबली घोषित कर दिया। और अपनी विद्रोही प्रजा की शक्तियों का अनुमान करके लुई सोलहवां ने नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी। किसने? लुई सोलहवां ने ही उस नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी। और 4 अगस्त सत्रह सौ नवासी की रात को असेंबली ने करों, कर्तव्यों और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था के उन्मूलन का आदेश पारित कर दिया। क्या बात कही गई है? 4 अगस्त सत्रह सौ नवासी की रात को असेंबली ने क्या किया? करों, कर्तव्यों और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था के उन्मूलन, उन्मूलन यानी कि खत्म करने का आदेश दे दिया। ये सब कि, किसके परिणाम स्वरूप देखने को मिल रहा है? ये सब जनता के विद्रोह के, 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी के जन विद्रोह के परिणाम स्वरूप हमें ये बातें देखने को मिल रही हैं कि भाई एक नेशनल असेंबली बन चुकी है। ठीक है, लुई सोलहवां ने नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी और उस असेंबली ने करों, कर्तव्य और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था को भी खत्म कर दिया। और सत्रह सौ इक्यानवे में फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की नींव पड़ गई। यहां से भी सीधा सवाल आता है कि फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की नींव कब पड़ी? तो फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की नींव सत्रह सौ इक्यानवे में पड़ी।
अब देखें नेशनल असेंबली का क्या उद्देश्य था, तो जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए इसका मुख्य उद्देश्य था सम्राट की शक्तियों को सीमित करना। नेशनल असेंबली का क्या उद्देश्य था? सम्राट की शक्तियों को सीमित करना, यानी कि लुई सोलहवां की शक्तियों को सीमित करना। एक व्यक्ति के हाथ में केंद्रीकृत होने की बजाय अब इन शक्तियों को अलग-अलग संस्थाओं में बांटा जाए, यानी कि सिर्फ राजा के हाथ में ही, राजा के हाथ में ही शक्तियां ना रहें, बल्कि उन सारी शक्तियों को, उन सारी शक्तियों को जो है अलग-अलग संस्थाओं में बांट दिया जाए। अलग-अलग संस्थाओं में जो है हर एक शक्ति को बांट दिया जाए। जैसे कि अपन भारत की बात करें तो भारत में क्या है भाई, विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका है। विधायिका क्या करती है? कानून बनाती है, ठीक है। कार्यपालिका क्या करती है? उस कानून को लागू करती है। न्यायपालिका क्या करती है? न्यायपालिका उस कानून में अगर कोई विवाद उत्पन्न होता है तो उन विवादों का निपटारा करती है। तो ठीक इसी तरीके से फ्रांस में भी क्या होता है कि शक्ति को सिर्फ एक हाथ में केंद्रीकृत नहीं होना चाहिए, उन शक्तियों को, सारी शक्तियों को, सारी पावर्स को जो है अलग-अलग संस्थाओं में बांट दिया जाना चाहिए, जैसे विधायिका, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका में। उसके बाद देखें सन सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान ने कानून बनाने का अधिकार किसको सौंप दिया? नेशनल असेंबली को सौंप दिया। सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान ने क्या किया? कानून बनाने का अधिकार किसको सौंप दिया? नेशनल असेंबली को सौंप दिया। अब नया संविधान हमें कैसा दिखाई देता है फ्रांस का, तो इस बारे में जानेंगे अपन। नए संविधान के अनुसार मतदान का अधिकार अब केवल सक्रिय नागरिकों को मिला। ध्यान से सुनिएगा, मतदान का अधिकार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है आपको कि नए संविधान बनने के पश्चात मतदान के अधिकार में क्या परिवर्तन देखने को मिलते हैं अपन को। तो देखें, केवल किनको था? केवल सक्रिय नागरिकों को मिला। अब भाई वो सक्रिय नागरिक कौन हुआ करते थे? तो जो पुरुष थे, यानी कि महिलाओं की चर्चा नहीं है अभी, ठीक है। सक्रिय नागरिकों के रूप में सिर्फ पुरुष को गिना गया। अब पुरुष में भी इनने क्या कैटेगरी डिवाइड करी है उनको भी जान लेते हैं। जिनकी उम्र 25 वर्ष से अधिक थी, उम्र तय कर दी कि 25 वर्ष से अधिक हो उनकी उम्र और पुरुष हो। तीसरी बात, जो कम से कम 3 दिन की मजदूरी के बराबर कर चुकाते थे, जो पुरुष जिनकी आयु 25 वर्ष हो और कम से कम 3 दिन की मजदूरी के बराबर वो कर चुकाते हों। महिलाओं एवं अन्य पुरुषों को निष्क्रिय नागरिक कहा गया। किनको? महिलाओं को और अन्य पुरुषों को निष्क्रिय नागरिक कहा गया, उन्हें सक्रिय की श्रेणी में नहीं रखा गया, ठीक है। और राजा की शक्तियों को विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में विभाजित एवं हस्तांतरित कर दिया गया।
उसके बाद राजनीतिक प्रतीक भी कुछ रखे गए थे, तो उन राजनीतिक प्रतीकों के क्या मायने होते थे, ध्यान से सुनिएगा। तो देखें, 18वीं सदी में ज्यादातर स्त्री पुरुष पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए महत्वपूर्ण विचारों का प्रसार करने के लिए छपे हुए शब्दों की बजाय आकृतियों और प्रतीकों का प्रयोग किया जाता था। आकृतियों या प्रतीकों का प्रयोग, राजनीतिक प्रतीकों का प्रयोग किस लिए किया गया, ये बात यहां पर बताई जा रही है। तो राजनीतिक प्रतीकों का प्रयोग इसलिए किया गया क्योंकि 18वीं शताब्दी तक वहां के अधिकांश स्त्री पुरुष जो है, ज्यादातर स्त्री पुरुष जो है पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन प्रतीकों के माध्यम से, चिन्ह के माध्यम से हम सारी चीजें समझ सकते हैं। तो महत्वपूर्ण विचारों का प्रसार करने के लिए छपे हुए शब्दों की बजाय, क्योंकि लोग पढ़ लिख नहीं पाते थे तो शब्दों का प्रयोग नहीं किया, कुछ चिन्हों या प्रतीकों का प्रयोग किया गया। तो देखें भाई कौन कौन से वो प्रतीक थे। पहला प्रतीक है भाई, यहाँ पर देखें तो टूटी हुई जंजीर। क्या दिखाई देती है आपको? टूटी हुई जंजीर। तो देखें, दासों को बांधने के लिए जंजीरों का प्रयोग किया जाता था और टूटी हुई हथकड़ी उनकी आजादी का प्रतीक हुआ करती थी। ये देखें भाई, ये आपको दिख रही है भाई टूटी हुई जंजीर, टूटी हुई जंजीर, जंजीर टूट गई है यानी कि जंजीरें खोल दी गई हैं, व्यक्ति बंधन से मुक्त हो चुका है। तो दासों को बांधने के लिए जंजीरों का प्रयोग होता था और अगर अगर वो जंजीर तोड़ दी गई है, हथकड़ी तोड़ दी गई है, तो ये क्या है भाई, आजादी का प्रतीक है, टूटी हुई जंजीर। उसके बाद देखें छड़ों के गट्ठर की बात करते हैं। छड़ों का गट्ठर, ये देखें भाई छड़ों का बर्छीदार गट्ठर। अब ये किसका प्रतीक हो सकता है भाई? कई सारी छड़ें हैं, उनका गट्ठर है, ठीक है, यानी कि कई सारी छड़ों को जोड़कर एक गट्ठर बनाया गया है। तो भाई गट्ठर बनाया गया है, वो किसका प्रतीक है कि अकेली छड़ को आसानी से तोड़ा जा सकता है। जैसे कि मान लो ये एक छड़ है, इसको आसानी से ऐसे करके अपन तोड़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर जब कई सारी छड़ें इसमें मिली हुई होंगी, एक गट्ठर बनाया हुआ होगा, तो वो इतना मोटा हो जाएगा, क्या उसको आसानी से तोड़ा जा सकता है? नहीं। तो वो किसका प्रतीक था भाई? एकता का प्रतीक था कि अकेली छड़ को आसानी से तोड़ा जा सकता है, पूरे गट्ठर को नहीं, यानी कि एकता ही, एकता ही बल का प्रतीक है। क्लियर हो गई ये बात? चलिए अगला देखें तो त्रिभुज के अंदर रोशनी बिखेरती हुई आंख आपको दिखाई देती है, वो किसका प्रतीक है? त्रिभुज के अंदर रोशनी बिखेरती आंख, ये देखें भाई त्रिभुज बना है, त्रिभुज के अंदर एक आंख बनी हुई है और उसके चारों तरफ से रोशनी निकल रही है। ये किसका प्रतीक है? अब ये किसका प्रतीक है? तो देखें, सर्वदर्शी आंख ज्ञान का प्रतीक है। सर्वदर्शी आंख यानी कि जो सभी जगह देख सकती है वो किसका प्रतीक है? ज्ञान का प्रतीक है। और सूरज की किरणें जो हैं, सूरज की किरणें अज्ञान रूपी अंधेरे को मिटा देती हैं। ये जो आंख है, आंख है, ये ज्ञान का प्रतीक है। सर्वदर्शी आंख ज्ञान का प्रतीक है और इससे जो किरणें निकल रही हैं तो भाई सूरज की किरणें जो है किसको मिटा देती हैं? अंधकार को मिटा देती हैं और प्रकाश को ला देती हैं। उसके बाद देखें अगला चिन्ह है राजदंड। राजदंड, ये देखें भाई, ये है राजदंड। तो ये किसका प्रतीक है? ये है शाही सत्ता का प्रतीक हुआ करता था राजदंड। उसके बाद आखिरी चिन्ह है अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप दिखाई दे रहा है। अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप दिखाई दे रहा है। ये देखें भाई, ये सांप है, ठीक है, ये है इसका मुंह, यहां से शुरू होता है और यहाँ पे इसकी पूंछ खत्म होती है और इसकी पूंछ सांप के मुंह में ही जाती है, यानी कि सांप अपनी पूंछ अपने ही मुंह में जो है <coughs> लेके गया है। तो देखें अपनी पूंछ मुंह में लिए सांप, तो देखें किसका प्रतीक है? सनातनता का प्रतीक है और अंगूठी का कोई और छोर नहीं होता है। सनातनता का प्रतीक है, यानी कि सनातनता का कोई और छोर नहीं होता कि भाई ये कब से शुरू हुआ है और कब खत्म होगा, ठीक है। जिस प्रकार से अंगूठी का कोई और छोर नहीं होता, यानी कि कहां से शुरू होती है कहां खत्म होती है उसका कोई पता नहीं है। जैसे कि आप देखें, मान लो कि ये एक अंगूठी है, मान लो कि ये एक अंगूठी है जिसका कोई और छोर नहीं है, ठीक है, कहाँ से शुरू होती है कहाँ से खत्म नहीं पता, कहीं से भी आप इसको शुरू कर सकते हैं, कहीं से भी खत्म कर सकते हैं। उसी प्रकार सनातनता का जो है कोई और छोर नहीं होता कि कहाँ शुरू होता है कहाँ खत्म होता है। ये बात हो गई भाई फ्रांस के प्रतीकों की। अब देखें फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना के बारे में जानते हैं। राजतंत्र का उन्मूलन यानी कि राजतंत्र की समाप्ति और गणतंत्र की स्थापना की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम जानते हैं आतंक के राज के बारे में। तो देखें सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे तक के काल को आतंक का युग कहा जाता है। कब से कब तक? सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे का, यानी कि एक वर्ष का जो समय था वो था आतंक का युग माना जाता है। इस समय रॉबस्पियर ने नियंत्रण एवं दंड की सख्त नीति अपनाई थी और इस नीति के तहत, इस नीति के तहत गणतंत्र के जो भी शत्रु थे, जो गणतंत्र को नहीं मानते थे, जो राजतंत्र में विश्वास करते थे, जैसे कुलीन एवं पादरी, और अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य जो उनके काम से सहमत नहीं हैं, सभी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और जेल में डाल दिया जाएगा। ये नीति क्या कहती थी भाई? इस नीति के तहत क्या किया था? रॉबस्पियर ने नियंत्रण और दंड की सख्त नीति अपनाई। तो उस नीति में क्या बात कही गई थी कि जो भी गणतंत्र के शत्रु हैं, जैसे कि पादरी वर्ग या कुलीन वर्ग या अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य जो गणतंत्र गणतंत्र से सहमत नहीं हैं, रॉबस्पियर के कामों से सहमत नहीं हैं, उन सभी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और जेल में डाल दिया जाएगा। एक क्रांतिकारी न्यायालय द्वारा उन पर मुकदमा भी चलाया जाएगा। गिरफ्तार करके जेल में डाल के क्रांतिकारी न्यायालय द्वारा मुकदमा भी चलाया जाएगा और यदि वह दोषी पा, पाए जाते हैं तो गिलोटिन पर चढ़ाकर उनका सिर कलम कर दिया जाएगा। यानी कि जैसे कि किसी व्यक्ति को फांसी दी जाती है, उसी तरीके से जो है गिलोटिन हुआ करता है जिसमें व्यक्ति का सिर जो है धड़ से अलग कर दिया जाता है। तो इस तरीके का जो है आतंक राज सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ चौरानवे में हमें फ्रांस में देखने को मिलता है। अब देखें, किसानों को अपना अनाज शहरों में ले जाकर सरकार द्वारा तय की गई कीमत पर बेचने के लिए बाध्य किया गया। किसानों के साथ क्या बात कही गई इस आतंक के राज में? तो किसानों को अपना अनाज शहरों में ले जाकर सरकार द्वारा जो कीमत तय की जाएगी उसी कीमत पर बेचना पड़ेगा, चाहे उसमें किसानों का घाटा हो चाहे मुनाफा हो। सरकार ने जो कीमत तय कर दी उसी कीमत पर किसानों को अनाज बेचना पड़ेगा। उसके बाद देखें तो रॉबस्पियर ने अपनी नीतियों को इतनी सख्ती से लागू किया कि रॉबस्पियर के समर्थक जो थे, यानी कि रॉबस्पियर के फॉलोअर्स जो थे, रॉबस्पियर को मानने वाले जो लोग थे, वे भी त्राही त्राही करने लगे, यानी कि वे भी परेशान हो गए कि कब ये आतंक का राज खत्म हो। अंततः जुलाई सत्रह सौ चौरानवे में न्यायालय द्वारा उसे दोषी ठहराया गया और अगले ही दिन, अगले ही दिन गिरफ्तार करके उसे गिलोटिन पर रॉबस्पियर को भी चढ़ा दिया गया। तो इस तरीके से आतंक का राज जो है वो भी समाप्त होता है। उसके बाद देखें भाई, <coughs> उसके बाद देखें गिलोटिन क्या था। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था गिलोटिन क्या था, एक बार फिर से देख लेते हैं। तो गिलोटिन दो खंभों के बीच लटकते आरी वाली मशीन थी। गिलोटिन क्या था? दो खंभों के बीच लटकते आरी वाली मशीन थी जिस पर रखकर अपराधी का सिर धड़ से अलग कर दिया जाता था और इस मशीन का नाम इसके आविष्कारक डॉक्टर गिलोटिन के नाम पर पड़ा था। गिलोटिन क्या था? दो खंभों के बीच लटकती आरे वाली एक मशीन हुआ करती थी और उस पर अपराधी का सिर रखा जाता था और इस आरे से जो है धड़ से अलग कर दिया जाता था और इस मशीन का नाम इसके आविष्कारक डॉक्टर गिलोटिन के नाम पर ही रखा गया।
अब देखें डायरेक्टरी शासित फ्रांस कैसा होता है। अब भाई रॉबस्पियर का पतन हो चुका है, अब डायरेक्टरी शासित फ्रांस कैसा होता है? तो रॉबस्पियर के पतन के पश्चात फ्रांस का शासन मध्यम वर्ग के संपन्न लोगों के पास आ गया। अब फ्रांस का शासन किसके पास आ गया? जो मध्यम वर्ग के संपन्न लोग हुआ करते थे उनके हाथ में आ गया। तो उन्होंने पांच सदस्यों वाली एक कार्यपालिका डायरेक्टरी को नियुक्त किया। कितने सदस्य हुआ करते थे उसमें? पांच सदस्य हुआ करते थे। तो उन्होंने पांच सदस्यों वाली एक कार्यपालिका डायरेक्टरी को नियुक्त किया जो फ्रांस का शासन देखती थी, लेकिन अक्सर विधान परिषद से उनके हितों का टकराव होता रहता था और इस राजनीतिक अस्थिरता का फायदा नेपोलियन बोनापार्ट ने उठाया। बात आ रही समझ में? अब लुई सोलहवां भी जा चुका है, ठीक है, लुई सोलहवां भी जा चुका है, रॉबस्पियर, रॉबस्पियर भी जा चुका है, ठीक है। अब किसके हाथ में आ गया है भाई? एक डायरेक्टरी बनाई गई है, एक डायरेक्टरी बनाई गई है। कितने सदस्यों वाली? पांच सदस्य की। इसमें कितने मेंबर हैं भाई? पांच मेंबर की एक डायरेक्टरी बनाई गई है जो कि फ्रांस का शासन देख रही है, लेकिन अक्सर विधान परिषद से उन्हें उनके हितों का टकराव होता था। जो पांच सदस्यों की कार्यपालिका समिति जिसे डायरेक्टरी कहा गया है उसका, उसका आ, विधान परिषद के हितों से टकराव होता रहता था। इस राजनीतिक अस्थिरता का फायदा किसने उठाया? नेपोलियन बोनापार्ट ने। यानी कि डायरेक्टर और विधान परिषद के बीच बन नहीं रही है, उनमें अक्सर टकराव हो रहा है। तो इस तरीके की अस्थिरता का फायदा किसको मिलता है? नेपोलियन बोनापार्ट को मिलता है। तो भाई अब नेपोलियन बोनापार्ट की एंट्री होती है और नेपोलियन बोनापार्ट ने 1799 में डायरेक्टरी को खत्म कर दिया। अब भाई यहां से डायरेक्टरी भी खत्म हो चुकी है। अब कौन आ चुका है भाई? अब आ चुका है नेपोलियन दी ग्रेट। अब कौन आ चुका है? नेपोलियन आ चुका है। तो 1799 में नेपोलियन ने डायरेक्टरी को खत्म कर दिया और 1804 में, कब? 1804 में जो है फ्रांस का सम्राट नेपोलियन बन गया। अब देखो भाई, अब जानते हैं अपन नेपोलियन के बारे में। तो देखें 1804 में नेपोलियन ने खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया है और उन्होंने पड़ोसी यूरोपीय देशों को जीतने के लिए, राजवंशों को दूर करने के लिए और उन राज्यों का निर्माण करने के लिए निर्धारित किया जहां उन्होंने अपने परिवार के सदस्यों को रखा था। नेपोलियन ने क्या किया कि यूरोपीय देशों को जीतने की योजना बनाई, राजवंशों को दूर करने की योजना बनाई और उन राज्यों का निर्माण करने की योजना बनाई जहां-जहां नेपोलियन के नेपोलियन के परिवार के सदस्य हुआ करते थे।
उन्होंने यूरोप के आधुनिकीकरण के रूप में अपनी भूमिका देखी कि भाई हम यूरोप का आधुनिकीकरण कर सकते हैं। कौन? नेपोलियन। और अंततः वह इतना सब करते करते 1815 में वाटरलू के युद्ध में पराजित हो गया। तो 1799 में इनकी एंट्री होती है। 1804 में, 1804 में जो है 1799 में नेपोलियन की एंट्री होती है, ठीक है। 1804 में ये जो है वहां के सम्राट बन जाते हैं, ठीक है। और 1815 में, 1815 में जो है कौन सा युद्ध होता है भाई? वाटरलू का युद्ध होता है और नेपोलियन भी इधर, इनका शासन भी इधर खत्म हो जाता है। अब देखें, क्या महिलाओं के लिए भी एक क्रांति हुई थी? जो ये क्रांति हुई थी फ्रांसीसी क्रांति, वो क्रांति क्या महिलाओं के लिए भी हुई थी? तो महिलाएं शुरू से ही फ्रांसीसी समाज में अहम परिवर्तन लाने वाली गतिविधियों में शामिल हुआ करती थीं और ज्यादातर महिलाएं जीविका निर्वाह के लिए भी काम किया करती थीं, जैसे कि सिलाई बुनाई, कपड़ों की धुलाई और बाजारों में फूल सब्जियां भी बेचा करती थी। यानी कि महिलाओं का योगदान हर जगह दिखाई दे रहा है। तो क्या इतना सब योगदान जो महिलाएं दे रही थी, तो उस फ्रांसीसी क्रांति के जरिए क्या महिलाओं को भी कुछ फायदा हुआ, कुछ अधिकार मिले? ये बात अपन को जाननी है। तो ज्यादातर महिलाओं के पास पढ़ाई लिखाई के मौके नहीं थे। यह मौके केवल कुलीनों की लड़कियों अथवा धनी परिवार की लड़कियों के पास था। इतना सब करने के बाद भी, यानी कि फ्रांसीसी क्रांति में अपना योगदान देने के बाद, ज्यादातर महिलाएं जीविका निर्वाह के लिए काम करती थी, सिलाई बुनाई, कपड़ों की धुलाई सब काम किया करती थी, बाजारों में फूल सब्जियां बेचा करती थी, पुरुषों के बराबर सब काम किया करती थी। लेकिन उसके बावजूद भी सभी महिलाओं को अधिकार नहीं दिए गए थे, क्योंकि <coughs> पढ़ाई लिखाई का मौका सिर्फ किसके पास था? कुलीनों की लड़कियों अथवा धनी परिवारों की लड़कियों के पास ही हुआ करता था ये अधिकार। यानी कि हमें यहां से क्या बात जानने को मिलती है कि महिलाओं के लिए ये क्रांति नहीं हुई थी, क्योंकि सभी महिलाओं को समानता की दृष्टि से नहीं देखा गया था। चलिए आगे देखें तो इसके बाद जो है महिलाओं की शादी कर दी जाती थी और महिलाओं को अपने परिवार का पालन पोषण ही करना होता था। यानी कि कुछ महिलाओं को तो पढ़ने लिखने की आज़ादी थी ही नहीं, और जिन महिलाओं को पढ़ने लिखने की आज़ादी थी तो पढ़ा लिखा के फिर उनकी शादी कर दी जाती थी और अंततः उनका काम वही होता था जो एक हर महिला का होता है कि अपने परिवार का पालन पोषण करना, जैसे खाना पकाना, पानी लाना, लाइन लगाकर पाव रोटी लाना और बच्चों की देखरेख।
करना, और उनकी मजदूरी पुरुषों की तुलना में कम थी। महिलाएं काम पे जाती थी, जैसे कि अपन ने पहले देखा, महिलाएं जो है सिलाई कढ़ाई बुनाई के काम करती थी और जो भी काम महिलाएं कर सकती थी हर एक काम करती थी, और पुरुषों के बराबर मजदूरी करने के बाद भी उनको पुरुषों से कम वेतन मिला करता था। उसके बाद देखें, उनकी एक प्रमुख मांग यह थी कि महिलाओं को पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होने चाहिए। जितने अधिकार पुरुषों को राजनीतिक रूप से हैं, जो पॉलिटिकल राइट्स वहां के पुरुषों को हैं, वो महिलाओं को भी होने चाहिए, ऐसी महिला वर्ग की डिमांड हुआ करती थी। फिर देखें, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक आपको इमेज दिखाई दे रही होगी और <coughs> भारी संख्या में महिलाओं का एक जुलूस जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा, जहां महिलाएं घुड़सवारी भी कर रही हैं, ढोल नगाड़े भी बजा रही हैं और अस्त्र शस्त्र लेके एक समूह में शामिल भी हैं। ये क्या है भाई? ये है भाई क्रांति का आगाज। किसकी तरफ से? महिलाओं की तरफ से। यानी कि महिलाओं की भागीदारी हमें उस दौरान यूरोप में हर क्षेत्र में दिखाई देती है, चाहे वो परिवार को संभालने की बात हो, चाहे घर चलाने की बात हो, चाहे पैसा कमाने की बात हो, चाहे किसी भी क्रांति की बात हो, चाहे युद्ध की बात हो, हर एक क्षेत्र में महिलाओं की भूमिका हमें दिखाई दे रही है। लेकिन इसके बावजूद भी, यानी कि बराबरी से हर क्षेत्र में भागीदारी के बावजूद भी महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार नहीं थे। ऑलराइट, यहां तक की बात हुई क्लियर। अब देखें तो महिलाओं के जीवन में सुधार लाने के लिए फ्रांस में उस दौर में क्या-क्या कदम उठाए गए उसकी चर्चा अब अपन करते हैं। तो देखें, क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के जीवन में सुधार लाने के लिए कुछ कानून लागू किए। उन कानूनों का वर्णन यहाँ पर किया गया है, तो जानते हैं इसके बारे में। तो देखें, सरकारी विद्यालयों की स्थापना के साथ ही सभी लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को अनिवार्य बना दिया गया। अभी सिर्फ कुछ ही लड़कियां स्कूल जा पाती थी, अब उन्हें क्या किया, सरकारी विद्यालय बना दिए, गवर्नमेंट स्कूल खोल दिए, गवर्नमेंट स्कूल की स्थापना कर दी और जितनी भी लड़कियां उस समय यूरोप में हुआ करती थी सभी लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को, स्कूल एजुकेशन को अनिवार्य यानी कि कंपलसरी बना दिया। यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में महिलाओं के लिए हमें यहाँ पर परिवर्तन दिखाई देता है। उसके बाद देखें, अब पिता उन्हें उनकी मर्जी के खिलाफ शादी की बातें नहीं कर सकते थे। पहला काम क्या किया कि महिलाओं की शिक्षा पर जोर दिया गया, हर हर लड़की को शिक्षा प्राप्त करना, स्कूली शिक्षा प्राप्त करना कंपलसरी बना दिया। उसके बाद दूसरी बात यह है कि लड़कियों के पिता उनकी मर्जी के खिलाफ उनसे शादी की बातें नहीं कर सकते थे। उसके बाद देखें, अब महिलाएं व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकती थी। जी हाँ, महिलाओं को जो है व्यावसायिक प्रशिक्षण, व्यावसायिक ट्रेनिंग भी दी जाने लगी थी। महिलाएं कलाकार बन सकती थी और छोटे-मोटे व्यवसाय भी चला सकती थी। यानी कि अब धीरे-धीरे हमें महिलाओं की उन्नति उस दौर के समाज में दिखाई देती है।
इसके बाद देखें, मताधिकार और समान वेतन की बात करते हैं। अब महिलाओं की क्या डिमांड थी कि उन्हें राजनीति में बराबरी का अधिकार दिया जाए और पुरुषों के समान वेतन भी दिया जाए। जितनी मजदूरी पुरुष कर रहे हैं उतनी ही मजदूरी स्त्रियां कर रही हैं, लेकिन स्त्रियों को पुरुषों के बराबर वेतन नहीं मिल रहा था। उनकी दो डिमांड थी, एक तो हमें हमारी मजदूरी के हिसाब से बराबरी से हमें सैलरी दी जाए, वेतन दिया जाए, और साथ ही साथ हमें राजनीतिक अधिकार भी दिए जाए। तो देखते हैं भाई यहाँ पर अपन को किस तरीके के परिवर्तन देखने को मिलते हैं। तो मताधिकार और समान वेतन के लिए महिलाओं का आंदोलन अगली सदी में भी अनेक देशों में चलता रहा। कई वर्षों तक महिलाओं ने दो चीजों के लिए आंदोलन किया, दो चीजों के लिए लड़ाई लड़ी, एक था मताधिकार और एक था समान वेतन। जी हाँ, कि महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार मिले और महिलाओं को भी पुरुषों के बराबर सैलरी मिले। अंततः सन 1946 में, कब? 1946 में फ्रांस की महिलाओं ने मताधिकार जो है हासिल कर लिया। यहां से सीधा सवाल आपसे पूछा जा सकता है भाई, कौन सा सवाल पूछा जा सकता है कि फ्रांस की महिलाओं को मताधिकार कब हासिल हुआ, या फ्रांस की महिलाओं को मत देने का अधिकार या वोट देने का अधिकार कब प्राप्त हुआ, तो आप बता देंगे 1946 में। क्लियर हो गई यहां तक की बात? कब मिला? 1946 में। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात? कोई भी पॉइंट अगर समझ में ना आया हो आप सभी को तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, आपकी हर समस्या का समाधान किया जाएगा। चलिए अब देखें भाई, दास प्रथा का उन्मूलन। ठीक है, सबसे पहली बात तो दास प्रथा क्या होती है, दास किसे कहते हैं? दास मतलब कि गुलाम, किसी व्यक्ति को गुलाम बनाकर अपने यहाँ काम करवाना, और ये सदियों से चली आ रही एक प्रथा थी। और किस तरीके की प्रथा थी कि अगर किसी परिवार का व्यक्ति एक बार दास बन चुका तो उसकी आगे आने वाली पीढ़ी भी वहां के राजा के यहाँ या अमीरों के यहाँ दास बनकर ही काम करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके की प्रथा जो है कई सदियों से चली आ रही थी। अब उसका उन्मूलन, उन्मूलन होता है, उन्मूलन शब्द का अर्थ क्या होता है? उन्मूलन शब्द का अर्थ होता है खत्म होना, खत्म होना, समाप्त होना। ऑलराइट, समझ में आई ये बात? दास प्रथा के उन्मूलन की बात कही गई है। तो देखें दास व्यापार जो है कब शुरू हुआ? दास व्यापार सत्रहवीं शताब्दी में शुरू होता है। दास व्यापार कब शुरू होता है? सत्रहवीं शताब्दी में शुरू होता है। फ्रांसीसी सौदागर बंदरगाह से अफ्रीका तट पर जहाज ले जाते थे, जहां से वे स्थानीय सरदारों से दास खरीदा करते थे। बात आ रही समझ में? दास व्यापार कब चालू हुआ? सत्रहवीं शताब्दी में चालू हुआ। गुलामों का व्यापार किया जाने लगा, गुलामों को खरीदा बेचा जाने लगा।
और फ्रांसीसी सौदागर क्या कहते थे? फ्रांसीसी सौदागर जो होते थे वो बंदरगाह से अफ्रीका तट पर जहाज ले जाते थे और जहां से वे स्थानीय सरदारों से दास खरीदते थे। यानी कि अफ्रीका के तट पर जो अफ्रीका के स्थानीय सरदार हुआ करते थे उनसे फ्रांसीसी सौदागर दास खरीदा करते थे और दासों को दासों को हथकड़ियां डालकर अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक तीन महीने की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाजों में ठूंस दिया जाता था। अफ्रीका के तट से वहां के स्थानीय सरदारों से फ्रांसीसी सौदागर ने क्या खरीदे? दास खरीदे। और अटलांटिक सागर के उस पार ले जाना है, अब यूरोप वापस ले जाना है उनको, ठीक है, कहां से? अफ्रीका से यूरोप ले जाना है उन दासों को। तो जहाजों में एकदम दासों को जो है ठूस के भर दिया जाता था और वो तीन महीने की लंबी यात्रा हुआ करती थी। कहां से? अफ्रीका से लेके यूरोप तक, अटलांटिक महासागर के उस पार तक। वहां उन्हें बागान मालिकों को बेच दिया जाता था। ठीक है, क्या प्रक्रिया अपन ने सुनी, क्या कहानी सुनी अपन ने कि फ्रांसीसी सौदागर क्या करे, वही अफ्रीका गए, अफ्रीका के तट से वहां के स्थानीय सरदारों से दासों को खरीदा और जहाजों में भरकर उनको कहां ले आए? तीन महीने की लंबी यात्रा के बाद अटलांटिक महासागर के पार यूरोप ले आए और यूरोप लाकर उन्हें बागान मालिकों को बेच दिया। अब बागान मालिकों के अंडर में, बागान में ये मजदूर काम किया करेंगे। क्लियर हो गई बात? <coughs> अब देखें, बोर्दो और नानते ये बंदरगाह के नाम है भाई। क्या क्या? बोर्दो और नानते, यहां से सीधा पूछा जा सकता है कि बोर्दो और नानते क्या है, तो भाई ये बंदरगाह है। तो बोर्दो और नानते फलते फूलते दास व्यापार के कारण ही समृद्ध नगर बन, बन गए थे। और 18वीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा की ज्यादा निंदा नहीं हुई थी। 17वीं शताब्दी में दास प्रथा शुरू हुई और 18वीं शताब्दी में भी इसकी निंदा नहीं हुई कि ऐसी प्रथा को खत्म कर दिया जाना चाहिए। लेकिन सन सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन ने, सन सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी देशों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया। बात आ रही समझ में? लेकिन सन सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में, फ्रांसीसी उपनिवेश यानी कि जहां जहां फ्रांस ने अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित करके रखा था, जहां जहां जिन स्थान पर दुनिया के जिन जिन स्थानों पर फ्रांस ने अपना शासन बना के रखा था, अपना कब्जा बना के रखा था, उन जगह पर उन सभी देशों की मुक्ति का कानून पारित किया गया। और यह कानून, यह कानून एक छोटी सी अवधि तक ही लागू रहा। दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद नेपोलियन ने फिर से दास प्रथा शुरू कर दी। कब? दस वर्ष बाद, सत्रह सौ चौरानवे की बात हो रही है ये। सबसे पहली बात कि सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी देशों के दासों की मुक्ति का ऐलान कर दिया। और फिर दस वर्ष बाद यानी कि अठारह सौ चार में, दस वर्ष बाद यानी कि 1804 में किसकी एंट्री होती है भाई फ्रांस में? नेपोलियन की एंट्री होती है कि नहीं होती है? नेपोलियन कब से कब तक फ्रांस का शासक बना रहा था? 1804 से 1804 से 1815 तक नेपोलियन रहा था कि नहीं रहा था फ्रांस में? चलो भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दो कि नेपोलियन की हार किस युद्ध की वजह से हुई थी या नेपोलियन किस युद्ध में हारा था, और जिस युद्ध में हारा था उसका नाम लिख के उस युद्ध का ईयर भी आपको लिख देना है। क्या बताना है मैंने आपसे पूछा है, ध्यान से सुनिएगा। नेपोलियन की हार, नेपोलियन की हार कब और कैसे हुई? कब और कैसे हुई? नेपोलियन की हार कब और कैसे हुई? ये है भाई आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। क्या है ये? ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है। नेपोलियन की हार कब और कैसे हुई, ये बात आपको बतानी है। ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। चलिए जल्दी से कमेंट करके बता देना है आपको, फटाफट कमेंट करके बता देना है, तेजी से ये बात बता देनी है। तो जो कानून सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन से फ्रांस में खत्म किया गया था कि अब जो फ्रांसीसी उपनिवेश है वहां पर दास प्रथा नहीं होगी, लेकिन जैसे ही दस साल बाद अठारह सौ चार में नेपोलियन की एंट्री होती है, नेपोलियन फ्रांस का शासक बनता है और उसने दास प्रथा को फिर से शुरू कर दिया सन अठारह सौ चार में। फिर फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन अठारह सौ अड़तालीस में किया गया। यहां से भी सीधा सवाल बन सकता है भाई कि फ्रांसीसी उपनिवेशों से क्या सवाल बन सकता है कि फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से हमेशा के लिए दास प्रथा का उन्मूलन यानी कि दास प्रथा की समाप्ति कब होती है, ये बात आपसे पूछी जा सकती है। तो आप लिख देंगे अठारह सौ अड़तालीस। क्या बात है, क्या बात बोली मैंने अभी, आपको मेरे साथ ही रिपीट करते जाना है। जितनी चीजें मैं इंपॉर्टेंट बताती हूँ, जिस पे स्टार मार्क लगाती हूँ कि यहां से सवाल आएगा, ठीक है, वीडियो को देखते हुए वो चीज आपको, वो लाइन आपको, वो सेंटेंस आपको बार बार रिपीट करना है। क्या रिपीट करना है कि फ्रांसीसी उपनिवेशों से हमेशा के लिए, हमेशा के लिए दास प्रथा कब खत्म हुई? अठारह सौ अड़तालीस में, अठारह सौ अड़तालीस में। ऑलराइट, क्लियर हो गई ये बात? चलिए <coughs> ओके, यहां तक की सारी बातें क्लियर। अब देखें भाई, दास प्रथा खत्म हो चुकी है।
अब देखो भाई, क्रांति और रोजाना की जिंदगी के बारे में बात करते हैं। तो देखें, सत्रह सौ नवासी से बाद के वर्षों में फ्रांस के पुरुषों और महिला एवं बच्चों के जीवन में अनेक प्रकार के परिवर्तन आए। कब की बात हो रही है? सत्रह सौ नवासी के बाद के वर्षों में फ्रांस की पुरुषों और महिला और बच्चों के जीवन में अनेक प्रकार के परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। जब सत्रह सौ नवासी की क्रांति होती है, फ्रांसीसी क्रांति होती है, तो देखें क्रांतिकारी सरकार ने कानून बनाकर स्वतंत्रता एवं समानता के आदर्शों को, कौन सी दो बातें कही हैं? स्वतंत्रता और समानता के आदर्शों को रोजाना की जिंदगी में उतारने का प्रयास किया कि <clears throat> अब जो है हर एक वर्ग में, हर एक समाज में, हर एक व्यक्ति के साथ स्वतंत्रता और समानता का व्यवहार हर दिन की जिंदगी में, रोजाना की जिंदगी में किया जाना चाहिए। ऑलराइट, अब देखें फ्रांस के शहरों में अखबारों, पुस्तकों एवं छपी हुई तस्वीरों की बाढ़ आ गई। क्या बात कही गई है? फ्रांस के शहरों में उस दौरान अखबार, पुस्तकें, छपी हुई तस्वीरें तेजी से बा-, बाजारों में आ रही थी और जहां से वह तेजी से गांव देहात तक पहुंची, यानी कि पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से, एक तरीके से कहा जाए तो प्रिंटिंग कल्चर के माध्यम से। किस माध्यम से? प्रिंटिंग कल्चर, मुद्रण संस्कृति के माध्यम से सारी चीजों का प्रचार प्रसार शहरों से लेके गांव देहातों तक हो रहा था। फिर देखें उसके अंदर फ्रांस की घट रही घटनाओं और परिवर्तनों का ब्यौरा और उन पर टिप्पणी होती थी। इन अखबारों, पुस्तकों, छपी हुई तस्वीरों में क्या बातें देखने को मिलती थी, क्या बातें पढ़ने को मिलती थी, क्या बातें सुनने को मिलती थी। तो देखें फ्रांस की घट रही घटनाओं और परिवर्तनों का ब्यौरा, फ्रांस के अंदर क्या घटनाएं घट रही हैं, उन घटनाओं से फ्रांस में क्या परिवर्तन देखने को मिल रहा है और उन पर टिप्पणी भी होती थी कि इन घटनाओं पर लोगों ने अपनी क्या प्रतिक्रिया दी, लोगों ने क्या बोला, क्या कमेंट किया, ये सारी बातें होती थी। बात आ रही है समझ में? चलिए <clears throat> अब देखें क्रांति और रोजाना की जिंदगी की बात अपन करते, कर चुके हैं। अब देखें <clears throat> एक चित्र आपको दिखाई दे रहा है। इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है आपको कि मरा के बारे में आपको क्या याद है, उसके इर्द गिर्द मौजूद दृश्य का वर्णन कीजिए तथा उसकी लोकप्रियता के बारे में समझाइए। किसी सैलून में आने वाले विभिन्न वर्ग के लोगों पर इस पेंटिंग की क्या प्रतिक्रिया होती होगी। जो बात अभी अपन ने करी है कि पुस्तकों के माध्यम से, पत्रिकाओं के माध्यम से, छपी हुई तस्वीरों के माध्यम से जो है लोगों में हर चीज का प्रचार प्रसार हो रहा था। फ्रांस में घट रही घटनाओं का ब्यौरा होता था। फ्रांस में घट रही घटनाओं के फलस्वरूप फ्रांस में क्या परिवर्तन देखने को मिलता है वो बातें लिखी होती थी और लोगों की उनके प्रति प्रतिक्रिया क्या होती थी, कमेंट्स क्या होते थे, टिप्पणी क्या होती थी, वो बातें उसमें लिखी होती थी। तो ये होमवर्क आपके लिए है भाई, ये होमवर्क आपके लिए। तस्वीर दिखाई दे रही है आपको, ठीक है।
तस्वीर दिखाई दे रही है, तस्वीर कहती क्या है, इस तस्वीर के नीचे एक सवाल भी लिखा है, इस सवाल को आपको समझना है, ठीक है, और उसका आंसर मुझे कमेंट में करके बताना है। ये रहा आपका होमवर्क। चलिए, तो आज का ये सेशन जो है फ्रांसीसी क्रांति का, वो यहीं पर खत्म होता है। हमने बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में French Revolution के बारे में जाना और ये चैप्टर जो है मैं आपको कई सारे पार्ट्स में पढ़ा चुकी हूँ। इसके NCERT solutions, multiple choice question, most important question और ये आज One Shot Revision भी आपको करा दिया है। उम्मीद है कि सारी चीजें, सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट सेशन में। और अगर, अगर अभी तक आपने पुराने सारे सेशन नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए और पूरा का पूरा हर एक चैप्टर आप एक बहुत ही अच्छे तरीके से डिटेल में कवर कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं तो सारी चीजें अवेलेबल हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। और मैग्नेट ब्रेन इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा हमारे पास ई बुक्स और ई नोट्स भी हैं जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से आप दोनों चीजें अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कुछ टॉप कोर्सेज भी हैं जैसे कि CBSE English medium, CBSE Hindi medium, तीन स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है, UP board, Bihar board, MP board और उसके अलावा स्पोकन इंग्लिश, सीईटी, एनटीएस ओलंपियाड जैसे कोर्सेज भी एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध है। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है, तो आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है तो फटाफट से लाइक शेयर भी कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.